नमस्कार, आप देख रहे हैं बिहार झारखंड के number one YouTube channel LiveCities और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। राजद सुप्रीमो Lalu Prasad Yadav की जमानत याचिका पर आज Supreme Court में सुनवाई होनी है। इससे पहले CBI की तरफ से इस, जो उनकी जमानत याचिका है उसका विरोध किया गया है। 9 अप्रैल को CBI ने Supreme Court में हलफनामा दायर किया है, जिसमें कहा गया है कि लालू प्रसाद को जमानत नहीं मिलनी चाहिए। जो कारण CBI की तरफ से दिया गया उसमें यह कहा गया कि Lalu Prasad Yadav जेल में रहते हुए राजनीतिक संगठन का संचालन कर रहे हैं। एक लंबी फहरिस्त भी सौंपी गई है Supreme Court को, जब Lalu Prasad Yadav से सजा याफ्ता होने के दौरान जिन बड़े नेताओं ने, बड़े चेहरों ने मुलाकात की और सियासत को साधा, तो उन सभी की लिस्ट जो है वो Supreme Court को CBI की तरफ से सौंपी गई। लेकिन इन सब के बाद आज 10 अप्रैल है और Supreme Court ने 10 अप्रैल को Lalu Prasad Yadav की जमानत याचिका पर सुनवाई की तारीख तय की थी, क्योंकि 9 अप्रैल तक CBI को जवाब देना था Supreme Court को। पिछली सुनवाई जब हुई थी उस दौरान CBI से कोर्ट ने जवाब मांगा था कि आखिर लालू प्रसाद याचिका, लालू प्रसाद की जो जमानत है उसको क्यों ना दिया जाए, तो CBI ने उसी के उपलक्ष्य में जवाब दाखिल किया और एक हलफनामा दायर किया। उसमें कहा गया है कि Lalu Prasad Yadav को अभी बेल नहीं मिलनी चाहिए। आपको बता दें कि सेहत के ग्राउंड पर और लोकसभा चुनाव में अपनी भागीदारी तय करने के ग्राउंड पर Lalu Prasad Yadav की तरफ से Supreme Court में जमानत की याचिका डाली गई है। स्पेशल Bail Petition इसको कहा जा रहा है, जो Supreme Court में लालू प्रसाद के वकीलों ने दाखिल किया है। इससे पहले Supreme Court में आने से पहले Lalu Prasad Yadav झारखंड हाई कोर्ट में दरवाजा खटखटा चुके हैं। वहां पर वो बेल की अर्जी डाल चुके हैं, जहां से उनकी जमानत याचिका खारिज हो गई थी। उसी को चैलेंज किया गया है Supreme Court में, जिसको लेकर के आज सुनवाई होनी है। Lalu Prasad Yadav के बारे में थोड़ा जान लेते हैं तो अभी वो रिम्स के अस्पताल में एडमिट हैं और सजा याफ्ता है चारा घोटाले से जुड़े एक मामले में। उनका इलाज लगातार चल रहा है, सेहत में उतार चढ़ाव बना रहता है। Lalu Yadav के ब्लड प्रेशर लेवल और उनके जो शुगर लेवल है उसकी बात करें तो लगातार डॉक्टर उनकी मॉनिटरिंग करते रहते हैं और हार्ट की भी गंभीर समस्या है उनको। इसके साथ ही साथ किडनी भी काफ़ी हद तक लालू प्रसाद की क्षतिग्रस्त हो चुकी है, जिसको लेकर के डॉक्टर की टीम जो है लगातार उनकी एनालिसिस कर रही है। अब जो है इन्हीं सब के बिना पर Supreme Court से Lalu Prasad Yadav चाह रहे हैं कि उनको बेल मिल जाए और वो अपने इलाज को और अच्छी तरह से आगे बढ़ा सकें। इससे पहले भी वो रांची के रिम्स हॉस्पिटल से निकल करके एशियन हार्ट इंस्टीट्यूट मुंबई गए थे। उससे पहले उनका एम्स में भी इलाज हुआ, लेकिन आखिरकार वो अभी रिम्स में ही है और रिम्स में आने के बाद उनका इलाज जारी है। देखने वाली बात होगी कि क्या खराब सेहत को लेकर के Supreme Court जो है उनकी अर्जी को मानता है या फिर CBI के हलफनामे को लेकर के आगे अपना फैसला सुनाता है। क्या Lalu Prasad Yadav को जमानत मिलती है या फिर उन्हें अभी जेल में ही रहना पड़ता है? ये सारी बातें जो है वो Supreme Court की सुनवाई के बाद सामने आएगी। क्या कुछ होता है Supreme Court की, क्या गतिविधियां रहती हैं, क्या कुछ फैसले में आता है, LiveCities आपको सबसे पहले अपडेट करेगा। अगर आपने अभी तक हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो उसको अभी कर लें। इसके साथ ही साथ हमारे Facebook पेज को लाइक करें और विस्तार से खबरों को पढ़ने के LiveCities डॉट इन पर जाएं। धन्यवाद।